का सबसे बड़ी बात कि ये कनेक्शन जो है बिहार से निकलकर उत्तर प्रदेश, झारखंड से लेकर कई जिलों तक फैला हुआ था। और कल ही हमने अपडेट भी दिया था कि झारखंड के एक बड़े मेडिकल कॉलेज में जो 10 मेडिकल के डॉक्टर्स थे उन्होंने पेपर को सेट किया था। तो जाहिर तौर पर अगर सिर्फ झारखंड में सिर्फ रांची की बात ना करूं, देवघर से जिसकी गिरफ्तारी हुई कहीं ना कहीं उसका एंगल वहां भी सामने आ रहा था। और सबसे बड़ी बात कि अब जब पुलिस तलाश रही है, आप सिकंदर यादवेंदु से निकलकर अगले लिंक पर जाने की कोशिश की जा रही है। संजीव मुखिया की बात करें, जो अंशुल वत्स वत्स है उनकी बात करें, वो जहानाबाद का रहने वाला, नालंदा में जहां हूं संजीव मुखिया का ये इलाका जहां ये संजीव मुखिया रहते थे। और संजीव मुखिया के बारे में बड़ी अपडेट ये कि संजीव मुखिया खुद बीपीएससी पेपर लीक मामले में कई सालों से लिप्त था। उनका बेटा जो है डॉक्टर शिव, वो भी शिक्षक पेपर लिप्त मामले में आरोपी पाया गया। उसके बाद अभी फिलहाल वो जेल में बंद है, बेऊर जेल में, और संजीव मुखिया फरार है। हालांकि एंटीसिपेटरी बेल भी उसने दाखिल की थी जिस पर सुनवाई नहीं हुई है और अब कहा जा रहा है कि पच्चीस तारीख को सुनवाई होगी इस मामले में, लेकिन संजीव को पुलिस तलाश रही है। एक और अपडेट जानकारी ये मिली कि हालांकि पुलिस इस बात को मान नहीं रही कि एकेंगर सराय, जो नालंदा के एकेंगर सराय है, वहां से एक शख्स को, संदिग्ध शख्स को हिरासत में लिया गया, उससे पूछताछ की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि नालंदा के इसी इलाके में बहुत सारे लोग जो थे वो संलिप्त थे इस पूरे मामले पर। और अब अब राकेश कुमार जो शख्स है उससे पूछताछ की कर रही है पुलिस, लेकिन पुलिस वाले इस बात को कंफर्म नहीं कर रहे हैं। संजीव मुखिया की तलाश बहुत तेज हो गई है। एंटीसिपेटरी बेल उसने दाखिल की थी और कहा यह जा रहा है कि उसके जरिए जो रंजीत डॉन जो हुआ करता था, बहुत पहले जो पेपर लीक मामले का बड़ा डॉन कहा जाता था, उसका शागिर्द ये संजीव मुखिया हुआ करता था।
ठीक है अनु, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप दे रहे हैं।
लेकिन रंजीत डॉन के बाद
लेकिन इसी बीच एक और बड़ी खबर दर्शकों को बता दें, आरोपी सिंटू पर सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि रवि अत्री से पेपर मिलना स्वीकारा है। इसी पेपर को अमित और नीतीश को भेजा गया। रवि अत्री गैंग से प्रश्न पत्र और आंसर पेपर लेने के बाद अमित आनंद और नीतीश कुमार को व्हाट्सएप के जरिए भेजा था प्रश्न पत्र और उसकी आंसर शीट। ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। देखिए कितने बड़े खुलासे एक के बाद एक इसमें हो रहे हैं। आपको बता दें अब इसमें एक और नया नाम जुड़ गया है आरोपी सिंटू का, जिसको देवघर से गिरफ्तार किया गया है और इसने किस कदर बाकी और साथियों के साथ मिलकर क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट को आगे पहुंचाया गया था, ये हम आपको लगातार बता रहे हैं।
और अनूप हमारे साथ सीधे ग्राउंड जीरो से जुड़े हुए हैं, वो उनके पास चलेंगे। अनूप, आप बता रहे हैं आप जहां पर हैं वो संजीव मुखिया की ही जगह है और किस तरीके से संजीव मुखिया खुद भी एक बड़ा ड्रॉप आउट रहा है मेडिकल का। अब जो जिस तरीके से तार जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं, सिंटू की बात सामने आ रही है, सिंटू जो है वो कबूल रहा है कि रवि अत्री जो है उससे उसने पेपर लिए थे और साथ ही साथ क्वेश्चन पेपर, आंसर पेपर, ये तमाम चीजें जो है वो उसको मिली थी। अनूप।
देखिए, मेडिकल का ड्रॉप आउट।